भयंकर से भयंकर कंदो का दर्द, कमर का दर्द और गर्दन का दर्द, अगर आपको भी ये समस्या हो रही है ना दोस्तु तो आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगी कि सिर्फ साथ दिन में आप इस समस्यासे छुटकारा पा सकते हैं, जब ये दर्द हमारे सरीर में बूद दिन तो अमारे जो आत हैं वो सुन पढ़ने लग जाते हैं, नसों में दर दोने लग जाता है, रात को नींड भी चैन से नहीं आती है, जब गर्दन और कंदे पर उजदा दुखते हैं, तो इसके लिए आपको मैं ऐसा राम बाणु पाई बताऊंगी, कि आपको सिर्फ साथ दिन समश्या क्यों ना हो, साथ दिन में एकदम ठीक हो जाएगी, सबसे पहले तो ये जान लेते हैं, ये दर्द उटा क्यों है, कई बार क्या होता है, हम जैसे वजन वगिरा जादा उठा लेते हैं, या जादा काम करने से आपकी नसों पे लोड आ जाता है, तो उसकी वज़े स भी हो जाता है, और कई बार ये आपके सरीर में, जब विटामिन्स की कमिया हो जाती है, तो भी आपको ये हो जाता है, दोस्तों, तो आज हम जो उपाय बता रही हैं, इसको हम इस तरीके से बनाएंगे, कि आपकी विटामिन्स की भी पूर्ती होगी, और साथ की साथ आपक जो नसे वगेरा टाइट हो गई हैं, वजन के कारण, वर्कलोड के कारण या किसी भी कारण से, तो उसमें भी आपको फायदा मिलेगा, तो इसको आप वीडियो को पूरा देखना, जिससे की मैं जो चीजे बताऊंगी, वो सही से आप चान पाए, तो सबसे पहले आपने इसकी कितनी मात्रा आपको लेनी है, किस तरीके से इसको बना कर तयार करना है, और कितने दिन के लिए आप इसे एक बार में बना कर तयार कर सकते हो, तो आप वीडियो को बिना स्किप्ट योए लगातार लेते हैं, तो आमने यापे जैसे चीजे लेनी हैं, बादाम किसमिस और अखरोट इनका वज़न रहेगा सवी का 50-50 ग्राम 50-25 ग्राम किसमिस ले ले, 50-25 बादाम ले और 50-20 ग्राम ही आपको अखरोट लेने हैं, अभी मैं आपको ये कम बना कर दिखा रही हूँ, आपको लेकिन एक बार में 50-50 ग्राम सारी चीजे लेने हैं नुस्खा तयार करने से पहले जो भी चीजे आमने लिए हैं जैसे किसमी से इसको दोना जरूरी होता है साथ में जो आम साबुत अखरोट लेकर आते हैं अखरोट आपको इसमें साबुत ही लाने हैं दोस्तों 100 ग्राम ले आए तो 50 ग्राम ग्री आपको मिल जाएगी इसकी इ इसलिए ये बात आप ज्यान रखना जब भी आप अखरोट लेकर आएंगे ना खरीद कर आपको साबुत लाने हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सारी चीजों को दो कर लेंगे इसमें इस मुस्खे में ऐसा नहीं है कि पानी लगेगा तो चीजे खराब हो जाएंगी नही इसलिए आप सारी चीजों को अच्छे से दो कर लें बस भीगो कर आपको नहीं लेना है सिर्फ आपको तुरंत चीजे डालनी है दो तीन बार जैसे भी पाने इसे दोना है क्योंकि आखरोट की जो गिरी होती है कई बार इनमें भी अल्की सी जुन-जुनी आपको मेल जाती लेकिन दोले इसमें पानी का कोई वो नहीं है कि पानी आपको नहीं इस्तिमाल करना है इसके बाद में जो किसमिस आप दोएंगे ना एक तो वो सबसे लाष्ट में दोए और दूसरा उसको आप आतों से मसल मसल कर अच्छे से थोड़ा सा टाइम देकर यानि एकाद मिनिट का टाइम लगा कर उसको दोएं जिससे कि उसकी पूरी दूल मिटी साफ हो जाएं इस तरीके की एकदम अच्छे से आपको दो कर फिर किसमिस का इस्तिमाल करना क्योंकि इसको खुली जगे में सुकाते हैं तो इसके उपर दूल मिटी जो है बहु ज़्यादा होती है अगली चीज आरे पास है दोस्तों निंबू यहां पे कम से कम एक निंभू का रस लगेगा बड़े साइज का निंबू है तो चोटा निंबू है तो आप दो निम्बू भी ले सकते हैं तो मैं इसमें कम अंदाजे से चार से पांच चमच निंबू का रस डालोंगी क्योंक लेकिन यह आपको जरूर डालना है यह क्या है एक तो आपके जो नुस्का है उसको और एल्डी बनाएगा और दूसरा इस नुस्के को खराब होने से भी बचाता है इसमें किसी भी तरह की खराबी नहीं आती है इस तरीकिसे आप बनाएंगे तो तो यहां पे मैंने अगली चीज इसमें और क्या डालने है आपको जैसे आपने निम्बु कारश डालना ना चार पांच चमच इसी तरीके से इसके अंदर आप साधा नॉर्मेल टेमपरेचर का पानी भी डालने चार से पांच चमच एक बात दियान रखना इसमें आपको ज्यादा पानी नहीं डालना है या तो फिर आप क्या कर सकते हो जब आप इसे इस तरीके से जैसे आम आपी ग्राइंडर जार में डाल कर इसका पेश्ट बनाएंगे तो आप साथ-साथ भी थोड़ा-थोड़ा करके डाल सकते हो अगर आप अंदाजा नहीं ले पा रहे हैं या पे तो लेकिन एक क्यों चाहते हैं तो वो जो है ना इसमे शैद नाडाले साथ अर अगर आपको मेठा नहीं लेना है तो आप सकीप कर दे इस तरीके से आपको ये पीश लेना है जीतना हो सकँए ना उतना बारिक कर ले आप और अल्के फुल के टुकडे भी इसके अंदर रहे जाते हैं तो क अच्छी बात है अगर अलके फुल के इस तरीके से मैंने इसको ज़्यादा बारिक नहीं कि आपको दिखाने के लिए रह भी जाते हैं तो कोई बात नहीं अब जो है ना इस मुस्के को स्टोर करने के लिए आपको कोई कांच का बरतन लेना है दोस्तों चाए बाउल आप ले इसको डखन वाला या फिर इस तरह का जार है आपके बास वो ले सकती हो जैसे आप इसे 50-50 ग्राम चीजों के साथ में बनाएंगे थोड़ा हाज जादा बनेगा तो आप किसी जैसे गर में कांच के जार है ना तो उसमें बरके डखन लगा कर और स्टोर करने के लिए आपक ये फ्रीज में रखना है अब ये खाना किस तरीके से वो भी बताऊंगे आपको लेकिन जिनको सोल्डर में या गर्दन में बहुत ज़्यादा दर्द है ना दोस्तों उनको एक कम जरूर करना है रोजाना एक तो गरम सिकाई करनी है और दूसरा आप सर्षों का तेल ले ले गरम कर ले जैतुन का तेल है तो वो ले ले उसको आप अलका सा पानी में रखके गरम कर ले डबल बोईलर से और फिर आप इस तरीके से अपने सोल्डर की और गर्दन की मसाज अलके-अलके आतों से जरूर करवाएं जिनको समस्या है साथ की साथ आपको सोल्डर से लिलेट देसे 15 से की और किया ज़ुकाना है करें उंसे तरीका से 15 सेटाइब करें अब है जो सिर्टर्व क्वाइब दागा करें きे उर्याये जाएंगे एक्सरसाइज वगेरा की गर्दन और सोल्डर के दर्द के उस वीडियो को देखकर भी आप एक्सरसाइज कर सकते हूँ अब यह जो पेश्ट बना कर तयार किया है यह आपको दोनों टाइम एक एक चमच खाना है तेल की मसाज और गर्म सिकाई करनी है गर्दन और सोल्डर की इस तरीके से आप देखेंगे साथ दिन में आपका जो दर्द है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा तो यह था अमारा आज कनुस्खा अगर आपको पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक से र कमेंट और चैनल पर पहली बार आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद